स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में, जिसमें आज हम एक नई जानकारी प्राप्त करेंगे जो कि है बीएड से रिलेटेड। जिन बच्चों को इस वर्ष बीएड में एडमिशन चाहिए और जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है या जिनका नाम नहीं आया है, उनके लिए एक अच्छी सूचना है कि उनके लिए फोर्थ राउंड आ चुका है, तो उसकी जानकारी आज हम प्राप्त करेंगे। तो आइए देखते हैं। सर्वप्रथम इसमें जो बताया गया है उसमें बताया है नवीन पंजीयन ऐसे आवेदक जो पूर्व में प्रवेश हेतु पंजीयन नहीं करा सके वह पंजीयन कर शेष चरणों में रिक्त स्थानों पर प्रवेश आवंटन हेतु गुणानुक्रमानुसार पात्र होंगे। जिन बच्चों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो वो आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसी के साथ दूसरे नंबर पर दिया अतिरिक्त चरण में आवंटन हेतु पंजीकृत अप्रवेशित एवं नवीन पंजीकृत आवेदकों से पुनः शिक्षण संस्थाओं का चयन वरीयता प्राप्त करना। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है वो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है लेकिन नाम नहीं आया है तो वे पुनः शिक्षण संस्थाओं का चयन कर सकते हैं। तो कब से कब तक कर पाएंगे, तो आइए देखते हैं। आप रजिस्ट्रेशन की जो डेट बताई गई है वो डेट है ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस के बीच में आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आगे इसमें जानकारी दी गई है, निर्धारित हेल्प सेंटर द्वारा दस्तावेजों का जो ऑनलाइन सत्यापन होगा उसकी डेट बताई गई है ग्यारह सात चौबीस से सोलह सात चौबीस के बीच में आपका ऑनलाइन सत्यापन हो जाएगा। आगे दिया गया है त्रुटिपूर्ण एवं अपठनीय दस्तावेजों के आवेदकों द्वारा निकट के हेल्प सेंटर में उपस्थित होकर सत्यापन कराना, उसकी डेट बताई गई है ग्यारह सात चौबीस से अठारह सात चौबीस के बीच में आपको बुला के आवेदकों का सत्यापन करवाया जाएगा जो त्रुटिपूर्ण व अपठनीय होंगे। आगे इसमें बताया गया है समेकित मेरिट सूची का प्रकाशन, जो मेरिट सूची आएगी वो आएगी उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस को। आगे इसमें बताया गया मेरिट एवं वरीयता अनुसार अतिरिक्त चरण में सीट आवंटन, आपको सीट आवंटन कब होगी उसकी जो डेट बताई गई है पच्चीस सात दो हज़ार चौबीस को। साथ में बताया गया साथ में बताया गया है आवेदक विद्यार्थियों द्वारा प्रवेश हेतु निर्धारित शुल्क का ऑनलाइन भुगतान किया जाना, जो कि डेट बताई गई है पच्चीस सात चौबीस से तीस सात दो हज़ार चौबीस के बीच में। आपको जानकारी प्राप्त हो जाएगी कौन सा कॉलेज प्राप्त हुआ है, साथ में ही आप फीस भी जमा करा सकते हैं। आगे बताया गया प्रथम, द्वितीय, तृतीय एवं अतिरिक्त चरण में प्रवेश ले चुके आवेदकों द्वारा संबंधित हेल्प सेंटर पर भौतिक रूप से उपस्थित होकर मूल दस्तावेजों का पुनः सत्यापन करवाना तथा मूल टीसी जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो डेट बताई गई इकतीस सात दो हज़ार चौबीस को आपको टीसी जमा करना है। उम्मीद है यहाँ तक की जानकारी आपको समझ में आई होगी। फिर भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।